ठंड का मौसम शुरू होने वाला है और हमारी लाउंड्री एंड ड्राई क्लीनिंग में वुलन कपड़े भी ड्राई क्लीन के लिए आएंगे ही। ख़ास तौर से ब्लेजर, स्वेटर, पश्मीना शॉल, इस तरह के कपड़े आते हैं और इन कपड़ों की ड्राई क्लीनिंग अगर आप ठीक से नहीं करते हैं ये सिकुड़ जाते हैं, यानी श्रिंक हो जाते हैं। और जब ये कपड़े एक बार श्रिंक हो जाते हैं तो वापस इनको पहले जैसे करने में काफ़ी मशक्क़त होती है। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि कपड़ों के श्रिंकेज कैसे होते हैं, अगर हो भी जाते हैं तो उसको कैसे ठीक करेंगे और इससे जुड़ी और भी कुछ अच्छी बातें या कुछ निगेटिव पॉजिटिव बातों पे चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है sangam shukla और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे ही आपकी लॉन्ड्री में कोई उलन कपड़ा आए तो सबसे पहला काम यह है ड्राई क्लीन करने के लिए उस कपड़े का वॉशिंग केयर जो है इंस्ट्रक्शन वो आपको देखना है। दोस्तों ये देखिए एक शर्ट है और इसमें कुछ वॉशिंग इंस्ट्रक्शन ऑलरेडी पहले से लिखा होता है कि इसको ड्राई क्लीन करना है या गर्म पानी में धुलना है या नहीं धुलना है, लगभग सारी बातें इस पर लिखी होती हैं। और ये ऐसे ही नहीं लिखी होती हैं, ये बड़े काम की होती हैं और ख़ास तौर से ये ब्रांडेड कपड़ों में होता है। मेरा ये बताने का मकसद ये है कि अगर आप वॉश केयर को सावधानी से नहीं देखते हैं तो आपके लिए नपे तुले तरीके से जो आप ड्राई क्लीन करते हैं उससे आपको परेशानी हो सकती है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जब कभी भी आपके पास उलन कपड़े आएँ, उसमें वॉशिंग केयर नहीं है या कोई स्टिकर उसमें नहीं लगा है तो वहाँ पे आपको ज़्यादा सावधान हो जाना है, क्योंकि ये मान के चलिए कि अगर उसमें वॉशिंग केयर का इंस्ट्रक्शन नहीं लगा हुआ है तो वह कपड़ा ब्रांडेड नहीं है। ब्रांडेड का मतलब अच्छी क्वालिटी का नहीं है और अच्छी क्वालिटी का कपड़ा जब भी बनता है उसके plus minus washing care, chemical detail, ये सारी चीज़ें उसमें मेंशन की जाती हैं। तो ये पहली सावधानी हो गई। दूसरी सावधानी ये होती है कि कपड़े जब भी हमारे लॉन्ड्री में आएँ, ख़ासतौर से ब्लेजर में, जो आजकल के जो बच्चे स्कूल जाते हैं, जो उनकी ब्लेजर का यूनिफॉर्म होता है, उसमें वॉशिंग केयर आपको एकदम नहीं मिलेगा, ये मैं गारंटी से कह रहा हूँ, क्योंकि वो बहुत ही लो क्वालिटी का होता है और वह एक तरह से आर्टिफिशियल यानी कहें कि प्राकृतिक वह ऊल नहीं होता है, वो जमावटी यानी कि उसमें वुलन बुनाई नहीं की गई है, जबकि वो नॉन वुवन है और वह ये मान के चलिए वह ज़रूर श्रिंक होगा।
तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो आइए समझते हैं श्रिंक को रोकने के लिए आपको क्या करना है स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहला स्टेप यह है कि वॉश केयर देखिए, अगर वॉश केयर नहीं है तो आप उसको ड्राई क्लीन कैसे करेंगे। जब भी आप ड्राई क्लीन करें आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप एम टी ओ, सॉल्वेंट या और भी जो भी पेट्रोलियम है उससे अगर आपको करने भर का पैसा कस्टमर दे रहा है तो सबसे अच्छा रहेगा आप उस पेट्रोलियम प्रोडक्ट से उसकी ड्राई क्लीनिंग करें। लेकिन नब्बे परसेंट आपको कस्टमर उतने पैसे नहीं देंगे कि आप एम टी ओ या पेट्रोलियम प्रोडक्ट आप यूज करें ड्राई क्लीन करने के लिए। तो ऐसी दशा में आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है डिटर्जेंट और पानी की मदद से करने के लिए। और ख़ास तौर से उलन कपड़े जो ब्लेजर हैं या स्कूल यूनिफॉर्म वाले ब्लेजर हैं या और भी जमावटी, ये सारी चीज़ें गंदे होने पे ही आती हैं और वहाँ पे अगर आप अच्छे से साफ़ सुथरा करके नहीं देते हैं तो वहाँ भी कस्टमर आपको कंप्लेन करता है। तो सबसे पहले आप कोई भी उलन कपड़ा आपके पास ड्राई क्लीन करने के लिए आए, आप उसको चेक करिए। अगर कहीं स्टेन है तो कपड़े को आपको पानी में एकदम पहले भिगोना नहीं है। सबसे पहले उसकी स्पॉटिंग कर लीजिए, जहाँ भी दाग धब्बे हैं, जो भी chemical आपके पास है उससे आप उसको क्लीन, यानी जो भी स्टेन है उसको क्लीन कर लीजिए। और फिर आप एन I L D यानी नॉन आयोनिक लिक्विड डिटर्जेंट का यूज करिए और उसके मदद से जितना जल्दी हो सके कम पानी में उसको साफ़ करिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट है, आप उस कपड़े को हाइड्रो नहीं करेंगे। हाइड्रो का मतलब यह है कि जब हम कपड़े को सुखाते हैं, निचोड़ते हैं पानी जब उसमें से, उसी प्रक्रिया प्रक्रिया को हम हाइड्रो कहते हैं। जब भी आप गलती से भी हाइड्रो करेंगे तो वह कपड़ा सिकुड़ेगा ही, कोई रोक नहीं सकता है अगर वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमारे पास नॉन आयोनिक लिक्विड डिटर्जेंट नहीं है, तो ऐसी दशा में आप कोई भी ब्रांडेड यानी अच्छी क्वालिटी का जो हेयर शैम्पू होता है उसको यूज करें। हेयर शैम्पू नहीं मिलता है तो बेबी शैम्पू यानी छोटे बच्चों को जो शैम्पू हम लोग प्रयोग करते हैं उसको प्रयोग करेंगे तो आपका कपड़ा उतना ज़्यादा नहीं श्रिंक होता है। श्रिंक होने के दो तीन ऑप्शन है, पानी में सिकुड़ता है, सोडा के साथ सिकुड़ता है और हाइड्रो से, ये तीन ऑप्शन है। और सम टाइम जब आप इसको अच्छे तरीके से निचोड़ते हैं तो भी कपड़ा सिकुड़ता है। तो ये सारी प्रक्रिया हो गई। पहले की हम पेट्रोलियम से आप कर सकते हैं तो वो करिए। दूसरा, अगर आपको पेट्रोलियम नहीं मिलता है तो एन I L D का यूज करिए। एन I L D आपको नहीं मिलता है तो नॉर्मल कोई भी अच्छी क्वालिटी का शैम्पू प्रयोग करिए और उससे कपड़े की ड्राई क्लीन करिए और आपको हाइड्रो नहीं करना है। अब सिकुड़ता क्यों है इसके बारे में मैं बता देता हूँ बता देता हूँ डिटेल में। जब भी हम उलन कपड़े लेते हैं, उलन कपड़ों की जो बुनाई होती है वो हल्की की जाती है। हल्की यानी कि उनकी जो थ्रेड की जो बुनाई है उतना टाइट कसा हुआ नहीं किया जाता है और वो कसा हुआ नहीं करने की वजह से ही वूलन कपड़े में आ, एक फल्पीनेस यानी कि एक है सॉफ्टनेस, मुलायमनेस उसमें बनी रहती है। और उसी स्वभाव के अनुसार ही जब वो वूलन कपड़े को हम पहनते हैं तो हमें वो सॉफ्टनेस की फीलिंग आती है। जब उसी वूलन को हम टाइटली एकदम बुन देंगे तो उन रेशों के बीच में गैप नहीं मिलेगा और गैप जब नहीं मिलेगा तो सिकुड़ेगा नहीं। यानी कि कोई भी कपड़ा अगर फल्फी है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, तो आपके लिए इंडिकेशन है कि ये पानी में या सोडे की वजह से ये सिकुड़ सकता है। तो ये रहा प्रोसेस कि कैसे आप ड्राई क्लीन करेंगे और क्यों सिकुड़ता है। अगर सिकुड़ भी गया है तो ऐसी दशा में आपको क्या करना चाहिए, ध्यान से देखिए। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन ये मैं विश्वास से कह सकता हूँ इस पूरी वीडियो देखने के बाद आपकी लॉन्ड्री एंड ड्राई क्लीनिंग में ऐसे कपड़ों की ड्राई क्लीन करते समय ये गलती आपसे नहीं होगी या हो सकता है बहुत ज़्यादा आपको मदद मिल सकती है। जब भी आपने गलती से या आपके स्टाफ ने कपड़े को हाइड्रो कर दिया है या कपड़ा सिकुड़ गया है, में आपको करना यह है कि जो भी कपड़ा आपका सिकुड़ गया है वह कपड़ा जितने पानी में वो घुल जाए, यानी कि जितना पानी आप गर्म करिए, यानी गर्म पानी लेना है उतना ही गर्म करना है जितना गर्म पानी आप पी सकते हैं, उतने टेम्परेचर का पानी गर्म करिए। और कोई भी बेबू बेबी शैम्पू आप लीजिए या कोई भी शैम्पू उसमें घोल दीजिए, और घोलने का मतलब चिकनाई उसमें आ जाए, झाग थोड़ा सा पैदा हो जाए, और उस जो श्रिंक हुआ वाले कपड़े को उस पानी में डुबो दीजिए कम से कम पच्चीस से तीस मिनट के लिए। पच्चीस से तीस मिनट का जब हो जाए तो आपको उसी पानी के घोल में धीरे धीरे कपड़े को ऐसे स्ट्रेच करना है। उसके बाजू को स्ट्रेच करिए, साइड को, लेंथ को, ऐसे ऐसे आप धीरे धीरे स्ट्रेच करना है। और उसके बाद से आपको पानी से हल्का सा खंगाल के, और कभी भी डायरेक्ट सनलाइट में आपको नहीं डालना है, जहाँ पे छाया हो उसके ऊपर रस्सी पे भी आपको नहीं डालना है, क्योंकि रस्सी पे जैसे ही आप डालेंगे फिर से उसमें पानी के दबाव की वजह से वो टाइटनेस हो जाएगी और फिर कपड़ा आपका सिकुड़ जाएगा। बेहतर है कि उसको गोल कर लीजिए कपड़े को और एक जगह थोड़ा सा इस रूप में रख दीजिए कि उसका पानी अपने आप नीचे सरक जाए, और कोई साफ कपड़ा ज़मीन पे, टेबल पे बिछा लीजिए और उस कपड़े को फैला दीजिए। यानी कि कपड़े जब भी सूखे उसके धागाओं पे स्ट्रेस यानी टेंशन नहीं आना चाहिए। और अगर एक बार में ये नहीं होता है तो हो सकता है यह प्रक्रिया आपको एक या दो या तीन बार आपको करनी पड़ सकती है। बेहतर है कि अगर कोई पाँच हज़ार का ब्लेजर ख़राब हुआ है तो आप दो तीन बार इस प्रक्रिया को कर दें तो कस्टमर को आप हैप्पी कर सकते हैं। दूसरा उपाय है कि अगर आप चाहें तो पानी थोड़ा सा हल्का सा गर्म लीजिए, उसमें बोरेक्स पाउडर, बोरेक्स पाउडर यानी सुहागा, इस पे मैंने पहले वीडियो बना रखी है, सुहागा को उसमें डालिए और उसमें थोड़ा सा acetic acid जो पचास परसेंट से ऊपर का है वो भी मिला दीजिए और उसके घोल में आप कम से कम पच्चीस से तीस मिनट रखिए और वही प्रक्रिया आपको करना है खींचने का। और धीरे धीरे आप देखेंगे कि कपड़े का जो स्ट्रेच जो श्रिंक हो चुका है वो ठीक हो जाएगा। ठीक करने का मतलब कि अगर वो बहुत ज़्यादा सिकुड़ गया है तो मेरा ये विश्वास है कि नब्बे परसेंट तक वो कपड़ा ठीक हो जाएगा। श्रिंक होने की पहचान यह है कि अंदर का जो अस्तर होता है वो बाहर हो जाएगा और ऊपर के कपड़े ऐसे सिकुड़ के उनकी साइज बेढब हो जाएगी, यानी वो देखने में भी प्रेस करने में भी अच्छा नहीं लगेगा। और ख़ास तौर से आप चाहें तो हल्का सा सूख गया है तो उसको प्रेस करने, स्टीम प्रेस है तो उससे भी ट्राई कर सकते हैं, या हैंड प्रेस से भी प्रेस करते समय हल्का हल्का खींच के आप प्रेस करेंगे तो भी ये उपाय करेंगे तो सही हो सकता है। कभी भी ड्राई क्लीन करने के लिए उलन कपड़ों में सोडा वाले डिटर्जेंट आपको यूज नहीं करना है। कोई भी सोडा हो, जिसमें सोडा ऐश हो, बेकिंग सोडा हो, कास्टिक सोडा हो, अगर ये सारे उसमें मिले हैं तो ये बहुत बड़ा फैक्टर होता है कपड़ों को श्रिंक करने के लिए। सबसे बेहतर है पेट्रोलियम प्रोडक्ट। पेट्रोलियम प्रोडक्ट नहीं मिल रहा है तो एन I L D यानी non ionic liquid detergent use करिए। अगर वो भी नहीं मिलता है तो बाज़ार से कोई भी बालों में लगाने वाला शैम्पू या बच्चों को हम जो शैम्पू लगाते हैं उसको प्रयोग करिए और हाइड्रो आपको नहीं करना है तो आपके कपड़े यानी उलन कपड़े श्रिंक नहीं होंगे। और श्रिंक अगर हो गए तो जो प्रक्रिया मैंने इसके पहले ही इसी वीडियो में बताई है उसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा किस तरीके से आप अपने कस्टमर के उलन कपड़ों को श्रिंक होने से बचा सकते हैं। तो इसी तरह के यूजफुल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर इस वीडियो का कंटेंट आपको अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक तो ज़रूर करिए और एन I L D आपको अपने मार्केट में पता करिए, मिल जाता है तो ठीक है, नहीं मिलता है तो एक्सपेरिमेंट के तौर पे आप इस डिस्क्रिप्शन में फ़ोन नंबर दिया हुआ है, आप उस फ़ोन नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।